जय श्री राम प्रिय भक्तों प्रिय भक्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि ऐसे व्यक्तियों के घर में भगवान का स्थायी निवास होता है और बिना मांगे ही भगवान उनको सब कुछ दे देते हैं। तो पहले बात करते हैं कि कैसे वो व्यक्ति हैं जिनके घर में भगवान का स्थायी निवास होता है, और बाद में बात करेंगे कि भगवान किस तरह से उन्हें बिना मांगे ही सब कुछ दे देते हैं। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि भगवान का वास हर जीव के हृदय में है, हर जीव के अंदर है। जब हर जीव के अंदर भगवान का निवास है तो घर में तो अपने आप ही उसका निवास है, क्योंकि आप घर में ही रहते हो। लेकिन अब आप ये भी कह सकते हैं, हमें महसूस नहीं होता। महसूस उसी को होता है प्रिय भक्तों जो भगवान के भक्त होते हैं। और भक्त भी दो तरह के होते हैं, एक होता है सकामी भक्त और एक होता है निष्कामी भक्त। वैसे तो चार प्रकार के भक्त बताए हैं श्री कृष्ण ने गीता में, लेकिन हम आपको दो ही आज बता रहे हैं। अगर आप सकाम भाव से भजते हो भगवान को, उदाहरण के लिए आपके जीवन में कोई दुख आ गया, आपने भगवान को याद किया, भगवान के को पुकारा, कोई साधना की, तो आपका वह दुख दूर हो गया। दुख दूर हुआ, आपके जीवन में सुख आ गया। सुख आते ही आप भगवान को भूल गए। भूल गए तो भगवान भी वहां से चले गए। यानी कि भगवान का वास तो आपके घर में हुआ, परंतु स्थायी नहीं हुआ, कुछ दिन के लिए हुआ, क्योंकि कुछ दिन के लिए आपने सकाम भाव से भगवान को याद किया था, तो भगवान भी थोड़े दिनों के लिए आपके घर में आए और फिर चले गए। इसको बोलते हैं अस्थाई वास। और ये अस्थाई सुख ही होता है। जैसे आपका दुख दूर हुआ, थोड़े से दिन के लिए सुख हो गया, लेकिन फिर से दुख आया और फिर वो सुख चला गया, तो इसको अस्थाई सुख बोलते हैं। तो लेकिन स्थायी वास उनके घर में होता है भगवान का, जो व्यक्ति दुख में भी, सुख में भी, बुरी से बुरी परिस्थिति में भी, हर संकट में, हर विपत्ति में भगवान को हमेशा याद रखते हैं, उन्हें प्रेम से बुलाते हैं, उनके ऊपर दृढ़ विश्वास करते हैं, श्रद्धा रखते हैं और निरंतर बस रटते ही रहते हैं, रटते ही रहते हैं, चाहे कुछ हो जाए, बस भगवान को वो भूलते ही नहीं है। तो उनके घर में भगवान का स्थायी वास होता है, स्थायी, और उनको हर पल ये महसूस होता है कि भगवान मेरे साथ हैं। क्योंकि अभी जैसे हमने शुरुआत में बताया कि भगवान का वास तो सबके हृदय में है, हृदय में है तो सबके घर में भी है, लेकिन महसूस उसी को होगा जो भक्त है, जो रात दिन उसका राम नाम रटता रहता है, जिसको उसके ऊपर श्रद्धा है, विश्वास है।
जिस तरह से सूर्य भगवान का प्रकाश पत्थर पर भी पड़ता है और दर्पण पर भी पड़ता है, पत्थर में दिखाई नहीं देगा लेकिन दर्पण साफ होता है, उसमें स्पष्ट दिखाई देता है। ऐसे ही जिसका हृदय निर्मल हो चुका है, भगवान का नाम जप करके, उसके पुकार के पुकारने से, भक्ति से, उसके ऊपर विश्वास करने से उसको उसका अनुभव स्पष्ट और हर पल हर क्षण अपने घर में होता है, अपने अंदर होता है। और ऐसे ही भक्तों को जो किसी भी परिस्थिति से नहीं घबराते, जिस प्रकार प्रहलाद भक्त थे, अग्नि की लपटे में भी उसको भगवान दिखाई दिए, भगवान की शीतलता महसूस हुई तो अग्नि उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकी उसको, क्योंकि भगवान का अनुभव हो रहा था। खंभ में भी उसने भगवान को देखा तो भगवान भी खंभ में से प्रकट हो गए। मीराबाई हंसते हंसते जहर का प्याला पी गई, क्योंकि उसे भगवान पर विश्वास था कि मेरा बाल भी बांका नहीं होगा, तो वह जहर अमृत बन गया। तो प्रिय भक्तों, अगर आप भी चाहते हो कि आपके घर में भगवान का स्थायी वास हो तो पहले स्थायी सुख प्राप्त कीजिए, क्योंकि स्थायी जो सुख है वो राम नाम से यानी भगवान नाम से ही मिलेगा। रामायण में लिखा हुआ है कि भगवान नाम के बिना स्वप्न में भी सुख नहीं मिल सकता। सुख मिलेगा तो केवल भगवान नाम के जप से। जिस भी भगवान के आपको के ऊपर आपका विश्वास है उसी भगवान के नाम का निरंतरता से जप करें तो आपको स्थायी सुख मिलेगा। स्थायी सुख मिल गया तो भगवान का वास आपके घर में स्थायी हो जाएगा। लेकिन अगर आप निरंतर नहीं याद करोगे तो कभी सुख आएगा, कभी दुख आएगा, यानी कि कभी भगवान आएंगे, कभी चले जाएंगे, कभी आपको महसूस होंगे नहीं होंगे। ये तो हुई स्थायी वास की बात। अब भगवान किस तरह से उनको बिन मांगे ही सब कुछ दे देते हैं। देखो, जब आपके घर में भगवान का स्थायी वास हो जाएगा तो फिर वो घर आपका नहीं रहेगा, वो भगवान का घर है। और जब भगवान का घर है तो भगवान का ही ये फर्ज है, ये उनकी जिम्मेवारी है कि वो आपके हर काम को अपने आप करेंगे। जैसे आपने इच्छा की कि मेरे पास अच्छी गाड़ी हो, तो जैसे ही आपने सोचा भगवान अपने आप उसका इंतजाम कर देंगे। जैसे आपने सोचा कि मेरे पास इतने रुपए हो, मेरे पास अच्छा घर हो, तो भगवान उसका इंतज़ाम अपने आप कर देंगे। जिस प्रकार घर का मुखिया बच्चों के लिए जब बच्चा कुछ मांगता है तो कहीं से भी कोई इंतज़ाम ज़रूर करते हैं। यहाँ तो ठहरे परमपिता परमेश्वर, उनको तो कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है, वो तो सर्वसमर्थ हैं, वो तो पल में ही सब कुछ हाजिर कर सकते हैं। लेकिन वो अपने ऊपर मान बढ़ाई नहीं लेते, कहीं ना कहीं से कोई जरिया ऐसा बनाएंगे कि आपका काम भी हो जाएगा और आपको गाड़ी भी मिल जाएगी और उनका नाम भी नहीं होगा। आपकी कृपा से मेरा सब काम हो रहा है, करते हो तो मेरा नाम हो रहा है। नाम आपका होगा, काम वो करेंगे और हर पल हर समय आपके घर में उनका स्थायी निवास रहेगा। जब तक स्थायी निवास रहेगा, जब तक आप निरंतर उनको रटते ही रहोगे, रटते ही रहोगे, और वो भी प्रेम से, क्योंकि Krishna Krishna सब कोई कहे ठग ठाकुर अरु चोर, और बिना प्रेम रीझे नहीं नटवर नंद किशोर। बिना प्रेम के तो वो रीझेंगे नहीं, लेकिन प्रेम से उन्हें कोई बुलाएगा तो वो आपके घर में आकर स्थायी बैठ जाएंगे। आप धक्के भी मारोगे ना तो भी वो वहाँ से उठकर जाएंगे नहीं, क्योंकि प्रेम के पुजारी हैं वो, प्रेम के भूखे हैं वो। जिस प्रकार घर में कोई मेहमान आ जाए और आप उन्हें प्रेम से बोलोगे, प्रेम से खिलाओगे, तो आप कहोगे ना जाओ, तो भी वो जाना चाहेंगे नहीं। तो ये तो ठहरे भगवान, वो कैसे जा सकते हैं? कोई आपका प्रश्न हो कमेंट कीजिएगा। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्रिय भक्त।